ऑलराइट गाइस, तो मैंने आप लोगों को पिछले वीडियो में बताया था कि किस तरह से आप लोग एक लॉगिन सिस्टम बना सकते हैं। हम लोगों ने वहाँ पर किया गया था कि लॉगिन सिस्टम को बनाया था बहुत ही क्लियरली और ये चीज़ जो है आ, बहुत अच्छी तरह से काम कर रही थी। लेकिन उसके बाद भी मुझे प्रॉब्लम है और मेरी प्रॉब्लम है सिक्योरिटी को लेकर इस बार। जैसे कि अगर मैं आप लोगों को अभी दिखाऊं, मैंने अपना अपाचे जो है स्टार्ट कर लिया है और उसी के साथ साथ मैं अपना local host slash login system में जाऊँगा, local host slash login system, और अगर आप लोगों को यहाँ पर लेकर जाऊँ मैं login dot P H P के अंदर और आप लोगों को अपने यूज़र नेम और पासवर्ड से लॉगिन करके दिखाऊँ तो मैं लॉगिन हो जा रहा हूँ, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर होम और लॉग आउट दिखा रहा है, मैं लॉग आउट कर रहा हूँ तो लॉग आउट हो जा रहा हूँ। अगर मैं साइन अप करूँ एक नए अकाउंट से, CodeWithHarry से मैं साइन अप कर रहा हूँ, इसका पासवर्ड वन चूज़ किया मैंने, कंफर्म पासवर्ड में भी वन चूज़ किया, साइन अप किया मैंने। अब मैं लॉगिन करूँगा CodeWithHarry से, CodeWithHarry, गलत पासवर्ड डालूंगा तो कुछ ऐसे दिखाएगा और अगर सही पासवर्ड डालूंगा वन था जो कि, तो मैं लॉगिन हो जाऊंगा। तो यार प्रॉब्लम क्या है, लोग ये बोल रहे हैं या CodeWithHarry password one ही था यार, ये क्या हो रहा है? आ, पासवर्ड वन था if I am not wrong, मैं देखता हूँ ज़रा यार पासवर्ड क्या था, लॉगिन में क्यों नहीं हो पा रहा हूँ। तो मैं अपने P H P my admin में गया, मैं अपने यूज़र्स में गया, मैंने यूज़र्स पे क्लिक किया, ब्राउज़ पे क्लिक किया, CodeWithHarry का जो यूज़र नेम है वो मैंने यहाँ पर वो ट्रंकेट हो गया। प्रॉब्लम ये थी कि मैंने यहाँ पर जो यूज़र नेम है उस पर लिमिट लगा रखी है ग्यारह कैरेक्टर्स की, तो यहाँ पर ये एक डिज़ास्टर है। तो मुझे क्या करना पड़ेगा, यहाँ साइन अप में जो मैक्सिमम नंबर ऑफ़ कैरेक्टर्स हैं उनको लिमिट करना पड़ेगा। तो यहाँ पर मैक्स लेंथ होती है इनपुट एच टी एम एल, मैं आप लोगों को दिखाता हूँ मैक्स लेंथ एट्रीब्यूट क्या करता है। अगर आप लोगों को मैं दिखाऊँ तो देखो यहाँ पर मैक्स लेंथ एट्रीब्यूट इस तरह से आप लोग लगा सकते हो। तो मैं मैक्स लेंथ ग्यारह लगा दूंगा अपने इनपुट में, और आप ये ऐसा कहीं भी कर सकते हो, ऐसा नहीं है कि आप मैक्स लेंथ एट्रीब्यूट जो है वो यहाँ पर इसी इनपुट में लगाओगे जहाँ पर पी एच पी फॉर्म है बैकएंड में। मैं ढूंढ रहा हूँ मेरा कहाँ गया वो sign up dot P H P, कहाँ गया, ये रहा sign up dot P H P, और मैं अपने इनपुट टैग में इसको लगा दूंगा। तो मेरा इनपुट टैग यूज़र नेम का यहाँ पर है, तो मैं कहूँगा कि भाई देखो ऐसा है, मैक्स लेंथ जो है max underscore length is equal to कर दो क्या ग्यारह, ग्यारह से बड़ा यूज़र नेम आप नहीं चुन सकते। तो ये छोटे छोटे इश्यूज़ हैं। अब मैं अगर यहाँ पर ग्यारह से बड़ा चुनने की कोशिश करूँ, जो रिलोड करता हूँ इसको, अब मैं ग्यारह से बड़ा चुनने की कोशिश करूँ अगर, तो मैं जो है कर पा रहा हूँ। ऐसा क्यों हो रहा है, मैंने कौन से वाले में किया इसको, मैं ज़रा देख लेता हूँ। मैंने यूज़र नेम में max length is equal to eleven किया, max underscore length is equal to eleven. यहाँ पर क्या प्रॉब्लम आ रही है, type is equal to text था, ओके, तो मैंने मैक्स अंडर अंडरस्कोर लेंथ कर दिया। एट्रीब्यूट का नाम सही से आप लोगों को चुनना पड़ेगा। अब यहाँ पर ये सारे एट्रीब्यूट जो है वो याद कभी कभी नहीं रह पाते हैं, तो रेफ़र कर लिया करो यार, इंटरनेट पे देख लिया करो सर्च करके, कोई प्रॉब्लम नहीं है। यहाँ पर देखो मैंने यूज़र नेम इस तरह से देखो अभी मैं एक और कैरेक्टर एंटर नहीं कर पा रहा हूँ, तो यहाँ पर मुझे क्या करना पड़ेगा, ये जो चेक है ये सारी जगह पर लगाना पड़ेगा। इनफैक्ट पासवर्ड पे तो मैं लिमिट नहीं लगाऊंगा, पासवर्ड मैंने कितना चुनने के लिए बोला है, पासवर्ड मैंने तेईस कैरेक्टर्स का रखा है, इस पर भी मैं ज़रा लगा देता हूँ लिमिट, क्योंकि बहुत बड़े पासवर्ड का भी कोई क्या ही करेगा यार, ठीक है। तो यहाँ पर भी मैं एक्सलेंस इक्वल टू तेईस में लगा देता हूँ, वरना मेरे यूज़र का जो डेटा है वो ट्रंकेट हो जाएगा और वो सोचता रह जाएगा यार ये चल क्या रहा है यहाँ पर। तो यहाँ पर अभी मैं रिलोड करूँ, अब मैं CodeWithHarry के नाम से बनाऊँ अकाउंट तो मैं बना पाऊँगा। Password one, password one, sign up, user name already exist बोल रहा है अभी ये मेरे को। CodeWithHarry, CodeWithHarry के नाम से नहीं बना सकता मैं, कोड विद के नाम से बनाता हूँ सिर्फ, और यहाँ पर कोड विद और वन वन कर देता हूँ। साइन अप, लॉग इन कर सकता हूँ मैं, कोड विद के नाम से मैंने बनाया अकाउंट और मैं वन डालूंगा तो लॉग इन हो जाऊँगा, और यहाँ पर जो है ये अच्छी तरह से काम कर रहा है। अब मेरी प्रॉब्लम क्या है यहाँ पर, मेरी सबसे बड़ी प्रॉब्लम यहाँ पर ये है सिक्योरिटी को लेकर कि यार पासवर्ड सारे यहाँ पर दिख रहे हैं, अगर यहाँ पर मेरा ये चोरी हो जाता है डेटाबेस, अब आप कहोगे यार मैं तो सिक्योर रखूँगा डेटाबेस को ऐसा वैसा, जब आप एक बहुत बड़ी कंपनी खड़ी करोगे अपनी, या फिर अगर आप किसी ऐसी कंपनी के लिए काम करोगे जहाँ पर चौबीस घंटे अटैकर्स लगे हुए हैं अटैक करने के लिए, तब आप लोगों की जिम्मेदारी बनती है कि आप लोग सिक्योर करो। एज्यूम करो कि आपके साथ ये हुआ तो क्या, ये हुआ तो क्या, सिक्योरिटी को लेयर्स में इंप्लीमेंट करो। तो मेरी एक तो लेयर ऑफ सिक्योरिटी रहने वाली है कि भाई मेरे डेटाबेस में कोई घुस ही ना पाए। अब मान लो वो मेरे डेटा में घुस गया, अगर वो मेरे डेटाबेस में से इस टेबल को चुरा लेता है तब भी उसको कुछ फ़ायदा नहीं होना चाहिए, वो मेरे यूज़र्स के अकाउंट में ना घुस पाए। ऐसा कैसे हो सकता है? अब आपको यार ऐसा कैसे हो सकता है, एक बार ये टेबल मिल गई तब तो गेम ओवर है ना, फिर तब तो वो आपकी वेबसाइट पे आकर इन पासवर्ड्स को, अभी इस सिनेरियो में यूज़र नेम और पासवर्ड अगर वो डालेगा तो वो आपके यूज़र के डेटा को चुरा सकता है, ठीक है, अगर ये टेबल उसने चुरा ली तो। लेकिन, लेकिन अगर आप पासवर्ड को स्टोर ही ना करो तो कितना अच्छा रहेगा। अब आप लोग कहोगे यार ऐसा कैसे हो सकता है, ये क्या फालतू की बात बोल रहे हो, पासवर्ड स्टोर तो करना पड़ेगा ना किसी फॉर्म में, वेरीफाई कैसे करेंगे वरना यूज़र को। तो चलो मैं आप लोगों को इस बात को ज़रा क्लियरली समझाता हूँ, ठीक है। तो इस तरह की सिक्योरिटी को इंप्लीमेंट किया जाता है पासवर्ड हैश की मदद से। अब आप लोग कहोगे यार ये पासवर्ड हैश क्या होता है, तो चलो मैं आप लोगों को बताता हूँ क्या होता है। मान लो कोई आपकी इस वेबसाइट पर आता है जिसका नाम मान लो है CodeWithHarry डॉट कॉम, ठीक है, CodeWithHarry डॉट कॉम पर कोई आता है और वो साइन अप करता है, ये मान लो साइन अप पेज है, और इस साइन अप पेज पर जो आपका यूज़र है वो अपनी डिटेल्स को डालेगा, ठीक है। तो अपनी डिटेल्स को यूज़र जो है साइन अप फॉर्म में डालेगा। मान लो इसने प्राइमरीली दो चीज़ें डाली, एक तो यूज़र नेम और एक पासवर्ड, क्योंकि यही वो दो चीज़ें होती हैं जिनकी मदद से वो लॉगिन करेगा। किस, किसी किसी केसेस में आपका यूज़र नेम ईमेल हो जाता है, कभी-कभी आपका यूज़र नेम जो है उसको चुनना पड़ता है। तो मान लो मैंने यूज़र नेम और पासवर्ड यहाँ पर डलवाया अपने यूज़र से, तो मान लो उसका यूज़र नेम था हैरी और उसका पासवर्ड था फ़ैन कैपिटल में और थर्टी थ्री नाइन, ठीक है, ये मान लो उसका पासवर्ड था। अब होगा क्या, देखो यहाँ पर अगर कोई भी हैरी और फ़ैन थ्री थ्री नाइन को पता कर ले तो वो ये डिटेल्स डालकर वेबसाइट में आकर एक नॉर्मल यूज़र की तरह लॉगिन करके हैरी के डेटा को चुरा लेगा। अब मैं जब साइन अप करूँगा तो मेरे पास दो ऑप्शन है। एक तो ऑप्शन ये है कि मैं यूज़र नेम पासवर्ड को डायरेक्टली डाल दूँ टेबल में। दूसरा ऑप्शन क्या है मेरे पास, दूसरा ऑप्शन ये है मेरे पास कि मैं जो पासवर्ड है उसका हैश स्टोर करूं। एक मिनट, डरना मत इस नाम से, क्योंकि मैं इस चीज़ को इतना क्लियर करने वाला हूँ ना अभी कि आप लोग ज़िंदगी में कभी ना डरो हैश से। क्या होता है हैश, कुछ नहीं है। हैश एक मशीन है जो कि क्या करती है, एक वन वे फंक्शन है। तो यहाँ से यहाँ जाना अलाउड है, यहाँ से यहाँ आना अलाउड नहीं है, ठीक है। इस बात का मतलब मैं बताता हूँ। इस बात का मतलब ये हुआ, अगर आपने इसको हैरी दिया, ठीक है, इनपुट में, ठीक है, तो ये क्या करेगा, हैरी का हैश बनाएगा और ये क्या करेगा, इसका आउटपुट दे देगा कुछ इस तरह से, nine six seven one A B seven eight two two, ऐसे ही आपको एक हैश स्ट्रिंग दे देगा, एक बहुत बड़ी सी स्ट्रिंग, ठीक है। और ये स्ट्रिंग क्या होगी, ये हैश होगी, इसको हैश बोलते हैं पासवर्ड का। अब क्या होगा, अगर मैं कहूँ कि यार ये स्ट्रिंग से मुझे वापस बताओ ये किसकी स्ट्रिंग है, तो ये पॉसिबल नहीं है। अब आपको कहोगे ऐसा क्यों नहीं पॉसिबल है, ये वन वे फंक्शन क्यों है, तो ये हैश की प्रॉपर्टी होती है। एक ऐसा फंक्शन होता है जिससे अगर आपने कोई चीज़ प्रोड्यूस करी तो वो तो आपको मिल जाएगी, लेकिन वो चीज़ कहाँ से आई, किस पासवर्ड का ये हैश है ये पता नहीं चलेगा। यानी कि पासवर्ड का क्या हैश है ये पता चल जाएगा, लेकिन ये हैश किस पासवर्ड का है ये पता नहीं चलेगा। हैरी का हैश क्या है ये तो पता चल जाएगा, लेकिन ये हैश किस पासवर्ड का है ये पता नहीं चलेगा। इसे कहते हैं वन वे फंक्शन। तो अगर मैं क्या करूं कि साइन अप करते समय यूज़र के पासवर्ड का हैश स्टोर करूं, यानी कि मेरी टेबल कुछ इस तरह से दिखे, यूज़र नेम और हैश, पासवर्ड हैश, यानी कि मैं पासवर्ड ना स्टोर करके पास, पासवर्ड का हैश स्टोर करूं, तो मैं इस तरह से स्टोर करूंगा हैरी, और उसके बाद मान लो मेरा जो फ़ैन थ्री थ्री नाइन जो कि हैरी का पासवर्ड है, उसको मैं क्या करूंगा, इससे साइन अप के टाइम पर पूछ लूँगा कि भाई इसका हैश क्या है। मान लो इसने कुछ ये बताया मुझे hash A seven eight Q D one nine, ये मान लो मुझे बताया हैश है, तो मैं ये डाल दूंगा सेवन सेवन और बी जो भी है पासवर्ड का हैश वो मैं डाल दूंगा यहाँ पर।
अब मान लो हैरी आया अपनी वेबसाइट पर, इस वेबसाइट पर आया वो लॉगिन करने के लिए, तो वो डालेगा हैरी, ठीक है, और उसके बाद ये अपना पासवर्ड डालेगा। तो मैं इसको वेरीफाई कैसे करूँगा, मेरे पास तो पासवर्ड डेटाबेस में है ही नहीं। तो मैं क्या करूँगा, सबसे पहले यूज़र नेम मिलाऊंगा, हैरी हैरी मैच करा, हाँ करा। अब मैं पासवर्ड नाम मिला के क्या करूँगा, जब वो लॉगिन कर रहा है तब डायनामिकली वहीं के वहीं उसके पासवर्ड का मैं हैश बना लूँगा, ठीक है, और मैं हैश को मैच करूँगा, ठीक है, दोनों हैश को मैच करूँगा तो सिर्फ वो ही इंसान इस वेबसाइट पे लॉगिन कर पाएगा जिसको पासवर्ड पता है। जिसको हैश पता है वो लॉगिन नहीं कर पाएगा, क्योंकि हैश से तो पासवर्ड पता चल ही नहीं सकता। अब ऐसा मत बोलना कि यहाँ पर आप हैश डाल दोगे। अगर आप Facebook की वेबसाइट पर हैरी डालो, यानी कि ये जो मेरी C W H dot com website है, इस पर आप हैरी डालो और उसके बाद आप पासवर्ड ना डाल के पासवर्ड का हैश डालो, मान लो सेवन सेवन बी जो भी मैंने हैश बताया वो डालो, तो हैश का हैश कुछ और होगा, हैश का हैश सेम नहीं होगा। फ़ैन थ्री थ्री नाइन का हैश क्या है, इस फंक्शन से जब आपने गुजारा इसको तो ये बना, ये इसका रिजल्ट था। अब इसको अगर आप डाल दोगे वापस इस हैश में तो कुछ और रिजल्ट आएगा। तो क्या होगा कि ये हैश प्रोड्यूस करने के लिए, यानी कि ये जो पासवर्ड जो कि हैश के फॉर्म में स्टोर्ड है डेटाबेस में, उसको प्रोड्यूस करने के लिए मुझे असली पासवर्ड ही चाहिए। तो इस तरह से इस टेक्निक का इस्तेमाल करके मैं यूज़र नेम और पासवर्ड जो है उसको डेटाबेस में स्टोर नहीं करूँगा, लेकिन उसके बाद भी मैं उसको स्टोर करूँगा। यानी कि मैं यूज़र नेम को तो डायरेक्टली स्टोर कर दूंगा, लेकिन पासवर्ड का मैं हैश स्टोर करूँगा। एक और एग्जांपल देख लेते हैं। मान लो एस वन मेरा लॉगिन आईडी है और एस वन पी डब्ल्यू मेरा पासवर्ड है, ठीक है। तो मैं डेटाबेस में क्या स्टोर करूंगा, जब मैं साइन अप कराऊंगा तो, तो sign up dot P H P की मदद से मैं यूज़र नेम को तो यहाँ पर रख दूंगा ऐसे ही। पहले मैं एस वन पी डब्ल्यू रखता था पासवर्ड में, अब मैं एस वन पी डब्ल्यू नहीं रखूँगा, अब मैं हैश बना लूँगा उसका। और वो कैसे करते हैं कोड में ये मैं आपको बता दूंगा, लेकिन एस वन पी डब्ल्यू को मैं इसके अंदर घुसाऊंगा। मैं कहूँगा यार ज़रा बताना एस वन पी डब्ल्यू का हैश क्या है। तो मान लो एस वन पी डब्ल्यू का हैश कुछ ये मिला nine eight seven B D one Q, फिर उसके बाद के एल एक्स समथिंग, मैं उसको रख दूंगा यहाँ पर नाइन एट समथिंग, ठीक है। अब मान लो ये जो यूज़र था ये आया वेबसाइट पर, ये बोलेगा user name S one password S one P W, तो इसने एस वन और एस वन पी डब्ल्यू डाला। तो मैं क्या करूँगा, एस वन को तो एस वन से मैच करूँगा, एस वन पी डब्ल्यू का मैं वहीं के वहीं हैश बना लूँगा उसी स्क्रिप्ट में, जो login dot P H P script होगी उसी में मैं हैश बना लूँगा। और मैं कहूँगा कि भाई देखो एस वन पी डब्ल्यू जो है उसका हैश बना दो, ठीक है।
और इस हैश को अब इससे मिलाओ, और मैं हैश को अगर मिलाऊंगा और वो मैच करता है तो मैं उसको अलाउ कर दूंगा कि भाई पासवर्ड करेक्ट है, लॉगिन हो जाओ, वरना लॉगिन नहीं कर सकते। अब मैं आपसे ये सवाल पूछता हूँ कि किसी के पास ये यूज़र नेम है और किसी के पास ये पासवर्ड हैश आ गया आपका, और आपका पासवर्ड काफ़ी स्ट्रॉन्ग है, ठीक है, तो आपका यूज़र नेम और पासवर्ड हैश अगर है किसी के पास, क्या वो आपके अकाउंट में लॉगिन कर सकता है? और अगर कर सकता है तो बताओ कैसे कर सकता है। मुझे अगर कोई दे दे हैरी और पासवर्ड हैश, तो मैं इस वेबसाइट पर आकर कहाँ डालूंगा पासवर्ड हैश, आप ही बताओ। अगर मैंने यूज़र नेम की जगह मान लो किसी ने डाल दिया एस वन, लॉगिन करने की कोशिश करी और पासवर्ड की जगह ये डाल दिया नाइन एट, जो भी ये उसने चुराया है hash nine eight seven B, जो कि उसको उसके पास अगर मान लो टेबल आ जाती है, उसने ये चुराया है, तो मान लो ये दोनों डालता है, तो आप तो आपकी जो sign up sorry log in verify dot P H P script है वो तो हैश का हैश बना देती है, यानी कि जो भी आप डालते हो उसका हैश बनाती है, फिर चेक करती है। तो इसका हैश जो होगा वो कुछ और होगा, मान लो इसका two two one B something है, हैशेज मैच नहीं करेंगे और आपको जो है एंट्री डिनाई हो जाएगी। यानी कि लॉगिन करने के लिए फिर पासवर्ड का होना जो है वो बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो यहाँ पर I hope कि ये कॉन्सेप्ट आप लोग जो है समझ गए होंगे किस तरह काम करता है। अब मैं आप लोगों को एक बात बताना चाहता हूँ कि इसी कॉन्सेप्ट के बहुत सारे वेरिएशंस हैं पासवर्ड को और ज़्यादा सिक्योर करने के, लेकिन जो बेसिक है वो ये है। I hope कि ये बेसिक आप लोग जो है वो समझ गए होंगे हैशिंग का, कि एक पासवर्ड का हैश क्यों बनाया जाता है और पीएचपी में ये हम किस तरह से करेंगे। पीएचपी की जहाँ तक बात रही, मैं आप लोगों को बताता हूँ पीएचपी में हम किस तरह से करेंगे। अगर हम पीएचपी स्पेसिफिक बात करें तो पीएचपी की तरफ बात करते हैं कि पीएचपी में हम ये चीज़ किस तरह करेंगे। तो मैं आप लोगों को यहाँ पर बताता हूँ कि पीएचपी के अंदर, मैं यहाँ पर भी पीएचपी स्पेसिफिक बात कर रहा हूँ, आप लोगों को मैं बता दूँ कि ये जो डिस्कशन अभी मैं कर रहा हूँ वो पीएचपी स्पेसिफिक है। पीएचपी के अंदर हमारे पास पासवर्ड हैश का फंक्शन होता है, ठीक है, पासवर्ड अंडरस्कोर हैश। ये क्या करता है, ये हमको मदद करता है पासवर्ड का हैश बनाने के लिए। और एक और फंक्शन हमारे पास होता है पासवर्ड वेरीफाई। और मैं आप लोगों को बताऊंगा कि ये फंक्शंस किस तरह से यूज़ करने हैं, पासवर्ड हैश और पासवर्ड वेरीफाई, और इनकी मदद से किस तरह से हम लोग जो है अपने यूज़र को सिक्योरली लॉगिन जो है वो करवा सकते हैं। सो गाइस, आशा ये करता हूँ कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा ये जो मैंने आपको हैश समझाने की कोशिश करी। बहुत ही सिंपल सा कॉन्सेप्ट है लेकिन बहुत पावरफुल है आप लोगों के यूज़र को बचाने के लिए। मैं यहाँ पर क्या करूँगा, जो मेरा पासवर्ड कॉलम है वहाँ पर पासवर्ड ना लिखकर अब मैं पासवर्ड का हैश स्टोर करूँगा और अपने ये जो यूज़र्स हैं उनको और ज़्यादा सिक्योरली लॉगिन करने में मदद करूँगा। तो आने वाले वीडियोस में हम लोग देखेंगे कि किस तरह से हम लोग इस काम को जो है कर सकते हैं। अगर आप लोगों ने गाइस ये पीएचपी की playlist अभी तक एक्सेस नहीं करी है बाय एनी चांस, तो मैं चाहता हूँ कि आप लोग उसको एक्सेस कर लें, क्योंकि यहाँ पर हम इस तरह की सारी टेक्निक सीखने वाले हैं। और मैं यहाँ पर जो चीज़ आपको बताता हूँ मैं टू द पॉइंट बताता हूँ। ऐसा नहीं है कि मैं आप लोगों को अननेसेसरी पढ़ा रहा हूँ, मैं सिर्फ आप लोगों को वहाँ तक बताना चाहता हूँ चीज़ें जिसके बाद आप बड़े-बड़े अच्छे-अच्छे प्रोजेक्ट्स खुद बना पाएँ, यानी कि सारे के सारे कॉन्सेप्ट मैं आप लोगों को कवर करवा दूँ। एक कोर्स को कंप्लीट कराने का मेरा यही मकसद रहता है। मैंने वेब डेवलपमेंट में भी आप लोगों को जो सारे बेसिक कॉन्सेप्ट थे वो बताए थे, और सारे बेसिक कॉन्सेप्ट्स बताने के बाद फाइनली कुछ प्रोजेक्ट्स करवा दिए थे, और उसके बाद जो है आप लोग उसके बाद अगर ये काम आपने कर लिया, एसएसएल सर्टिफिकेट, होस्टिंग, ये सब चीज़ें मैंने बता दी थी, और उसके बाद आप लोग ऑटोमेटिकली खुद अच्छी वेबसाइट्स बना सकते हैं अगर ये वीडियो सारे आप लोगों ने वॉच करें तो। सो आई होप कि आप लोगों को ये कोर्स जो है पसंद आ रहा है पीएचपी का। इस playlist को एक्सेस करना पीएचपी के कोर्स की, और यहाँ क्लिक करके बुक मार्क कर लेना, और यहाँ क्लिक करके इस playlist को सेव भी कर लेना। गाइज़ अगर आप लोगों ने वीडियो लाइक नहीं किया तो काइंडली मुझे वीडियो में लाइक ज़रूर दे दिया करें, इससे मुझे काफ़ी ज़्यादा कॉन्फिडेंस मिलता है कि आप लोगों को मेरा पढ़ाया हुआ अच्छा लग रहा है, और अगर मुझे ये कॉन्फिडेंस मेरे पास होता है तो मैं आप लोगों के लिए और अच्छे अच्छे वीडियोस जो हैं वो ला पाऊँगा। दूसरी बात यह है कि प्लेटफॉर्म को पता चलता है कि ये वीडियो अच्छे हैं तो वो इसको और आगे पुश करता है। अगर आप लोग वीडियो को लाइक देते हैं तो काइंडली इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करें। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.